चलते फिरते गाजर एक शांद भरी दुपहर दर्बारी राज्च की समस्या पर चर्चा कर रहे थे और बीर बल वहाँ खर्राटे लिए सो रहे थे उसी वक्त वहाँ श्री लंका देश के एक राज़तूत श्री अटापट्टू ने कदम रखा और बार्चा को हाथ जोड़कर नमस्कार किया अकबर बार्चा की जय हो ओ अटापट्टू कहो आज यहाँ कैसे आना हुआ वो दरसाना मैं हमारे राजा स्री लंकेश्वर धने का एक संदेश देने आया हूँ क्रिपिया आप यिसे पढ़े बाच्छा ने जब उस संदेश को पढ़ा तो उनकी हसी निकल पढ़ी ये देख सारे दरबारी भी दंग रह गए शमा चाहता हूँ बाच्छा पर क्या हम जान सकते हैं कि उस खत में ऐसा क्या लिखा है जिसे पढ़के आप यूं हसी के तखाके लगाने लगे कहीं कोई हाती और चीटी के चुटकुले तो नहीं चुटकुला नहीं गाजर दिया है श्री लंकेश्वर धने ने काजर मैं कुछ समझा नहीं बाच्छा महान वो दरसल श्री लंकेश्वर धने हमारे भूद अच्छे वित्र है जब हम उनसे आखरी बार मिले थे तब वा बादिशा अगबर वा राज तुमारा बहुत सुन्दर है पर हमारा राज जीतना नहीं मैं नहीं मानता हमारा राज ज्यादा सुन्दर है और यहां के लोग तुमारे लोगों के मुकाबले ज्यादा होश्यार भी है अगर ये बात है तो फिर मुझे जामित करना ही होगा कि तुमारे लोग की होश्यार मेरे जामने नहीं चलेगी ठीक है, हमें ये चुनोती मन्जूर है, तुम जब चाहो तब हमारे लोगों का इम्तिहान ले सकते हो पर अगर तुम ये चुनोती हार गे तो तो फिर हम अपने मूचे मुणवा देंगे बिना मुचो के बादशा कैसे लगेंगे, ये सोचकर दरबारी सर खुजाने लगे और तभी बादशा बोले अब हमारी शान तुम सब के हातों में है, जैसे की इस खत में लिका है हमें स्री लंकेश्वर्धने के पास चलते फिरते गाजर भेजने होंगे चलते फिरते गाजर, ये कैसे मुमकिन है, गाजर तो जमीन के अंदर होते हैं और इतने मजबूती से गड़े हुए होते हैं कि चलना फिरना तो छोड़ो, वो तो हिलते डुलते भी नहीं है हम जानते हैं, पर हमें किसी भी हाल में ये शर्ट जीतनी होगी अगर मैं ये शर्ट हार गया, तो मेरी तो सिर्फ मूचे जाएगी, तुम सब की तो मैं दाड़ी आउर सर दोनों मुणवा दूंगा ये सुन तो सब चिन्तित हो गए, और एक साथ एक सुर में चिल्लाए बीरबल! हाँ? कौन? क्या? कब? कैसे? कुछ शणों में बाच्छा ने बीरबल को सारी बात समझाई, जिससे सुन बीरबल सोच में पढ़ गए और बोले ये क्या? क्षमा चाहता हूँ महराज, ये मुम्किन नहीं होगा, हम इनसान एक दूसरे को चुनोती दे सकते है, प्रकृति को नहीं ये क्या कह रहे हो बीरबल? ये सिर्फ बाच्छा के मूचों का नहीं, राज्य के इज़त का भी सवाल है बीरबल बिचारा तो इस बार फस गया था, काफी सोच विचार के बाद भी उन्हें इसका हल मिल नहीं रहा था इस बार उन्होंने हार मान ही ली, जिसे देख बाच्छा भी चौक गए, और आटा पट्टू ने अपनी जोली से उस तरह निकालते हुए कहा तो बादिशा अकबरा, शर्त के अनुसार, अब आपकी मूचे काट करे अपने साथ ले कर जाता हूँ ये सुन बाच्छा पसीना पसीना हो गए, उनकी मूचे उनकी शान थी, जिसके अब बली चड़ने वाली थी वहाँ खड़े बीरबल ने अपना सिर्थ नीचे जुका लिया, लेकिन तब उनके दिमाग की पत्ती जली रुको अटापट्टु जी, मुझे चलते फिरते गाजरों का पता लग चुका है ये सुन अटापट्टु रुके और बाच्छा समेत सभी दरबारियों ने राहत की सास ली हाँ, बस आप मुझे कुछ दिनों का वक्त दीजिये, मैं स्वयम आपके पास चलते फिरते गाजर भीजवा दूँगा ये कहे कर अटापट्टु वहाँ से निकल गए और बीरबल तुरंट वहाँ से तोड़ भागे बाहर आते ही बीरबल ने तुरंट चार लकडी के डब्बे मंगवाए, फिर उन्होंने उन डब्बों में काली मिट्टी भरवाई और फिर खाद डालने के बाद उसमें उन्होंने गाजर के बींज बोए कुछ दिन बीट गए और उसमें से अच्छी खासी गाजर की फसल उगने लगी वाँ बीरबल तुमने तो अच्छी फसल उगाई है वो तो ठीक है बाद्शा पर ये गाजर चल कहा रहे हैं वे तो वही हैं रुको जरा सबर करो फिर बीरबल ने सीटी बजाई और वहाँ आपड़ी एक पैल गाड़ी फिर उनके इशारे पर कुछ सेवकों ने उन लकडी के डब्बे को गाड़ी पर लान दिया जिसे वे एक खेट समान लगने लगे महराज अब ये गाजर लंका पधारने के लिए तयार है उन्हीं भी तो पता चले हमारे राज्य के लोग अपनी बुद्धी से किसी भी चुनोती को पार कर सकते है वा बिरबल तुमने हमारी मूछे ही नहीं ना कटने से भी बचा लिया तुम ला जवाब हो बलके तुम पुरूष ही नहीं महा पुरूष हो बाच्छा ने फिर गाजर रत को लंका ले जाने का हुकम दिया और कुछ दिन बाद जब खाली रत लोटी तो उसमें एक और ख़त था जब बाच्छा ने उसे पढ़ा तो वो फिर हसने लगे अब क्या हुआ महाराज? स्री लंके श्वर्धने का ख़त है उन्होंने हमारे रज्य के लोगों की होश्यारी को स्विकार लिया है और लिखा है अगली बार गाजर के साथ मूली और ककड़ी भी भेजना ये सुन सब हस पड़े और हमने ये सीखा कि सही युक्ती लगा कर मुश्केर से मुश्किल पहली भी सुर जाई जा सकती है